दोस्तों, आजकल का खान पान ऐसा हो गया है कि पेट में गैस बनना, एसिडिटी बनना जैसी बीमारियां आम हो चुकी है। दोस्तों, और तो और खास तौर पर हम तरह तरह की तली भुनी चीजें खा लेते हैं, जिसकी वजह से हमारे पेट में एसिडिटी बन जाता है। कई बार सीने में दर्द हो जाता है, कभी-कभी हमारे सर में भी दर्द हो जाता है। दोस्तों, उस वक्त बस ऐसा लगता है कि जल्द से जल्द इस दर्द से हमें आराम मिल जाए, हमें छुटकारा मिल जाए। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं एक ऐसे घरेलू नुस्खा बताऊंगा जो कि अगर आप मेरे बताए अनुसार अगर उसे इस्तेमाल करेंगे तो आपकी पेट से गैस और कब्ज एसिडिटी समस्या तो दूर होगा ही, साथ ही साथ आपकी पाचन शक्ति बिल्कुल मजबूत हो जाएगा। अगर आप कुछ भी भोजन करेंगे तो वो भी बहुत ही आसानी से पच जाएगा। तो दोस्तों, बने रहिए इस वीडियो के साथ। दोस्तों, साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइए। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको सबसे पहले लेना है वो है दोस्तों एक गिलास की मात्रा में गुनगुना पानी। दोस्तों, इस गुनगुने पानी में आपको यहाँ पर मिलाने हैं जीरा पाउडर। दोस्तों, ये जीरा आपको पंसारी की दुकान पर बहुत ही आसानी से मिल जाता है। दोस्तों, इस जीरे में कुछ ऐसे प्रॉपर्टीज पाए जाते हैं जो कि आपके पेट से गैस और कब्ज की समस्या को तो दूर करेंगे ही, साथ ही साथ आपकी पेट की चर्बी को भी कम करने में ये बहुत ही ज्यादा मददगार साबित होते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर मैं इस जीरे का पहले से ही पीस कर पाउडर तैयार किया हूँ और इसमें से हम ले लेते हैं मात्र एक चम्मच की मात्रा में जीरा पाउडर। दोस्तों, इसके बाद से हम इसमें नेक्स्ट इंग्रेडिएंट इस्तेमाल करते हैं, वो है दोस्तों आंवला पाउडर। दोस्तों, आंवले में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो कि हमारे पेट की जो भी कब्ज की समस्या होती है उन्हें ये दूर करने में मदद करता है। दोस्तों, आपको ये आंवला पाउडर बहुत ही आसानी से पंसारी के दुकान पर भी मिल जाता है। तो दोस्तों, आपको क्या करना है कि आपको मात्र आधी चम्मच की मात्रा में इस आंवला पाउडर को मिला लेना है। दोस्तों, इसके बाद हम इसमें लास्ट इंग्रेडिएंट इस्तेमाल करेंगे, वो है दोस्तों नींबू। दोस्तों, आप सबको तो पता ही होगा कि नींबू सिट्रिक एसिड का भंडार होता है। दोस्तों, अगर आप कितना ही भोजन कर ले उसके बाद से आप एक गिलास की मात्रा में अगर नींबू पानी पी लेते हैं तो आपकी भोजन बहुत ही आसानी से पच जाएगा। दोस्तों, वही सेम काम करेगा यहाँ पर भी। दोस्तों, आपको लेना है एक आधी कटी नींबू और इसका जूस इसमें मिला लेना है और नींबू ये हमारे पेट की जो भी गैस और कब्ज की समस्या, साथ ही साथ अगर आपके पेट में दर्द हो रहा है तो इन सारी समस्याओं से छुटकारा दिला देगा। तो दोस्तों, हम इन सारे इंग्रेडिएंट को मिक्स करके बहुत ही अच्छी तरह से तैयार कर लेते हैं। दोस्तों, ये बिल्कुल आयुर्वेदिक नुस्खा है, इसका किसी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा। साथ ही साथ आपके पेट से गैस कब्ज की समस्या तो दूर होगा ही, आपकी पाचन शक्ति मजबूत हो जाएगा, बिल्कुल बहुत ही ज्यादा भूख लगेगा। तो दोस्तों, ये हमारा नुस्खा बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। दोस्तों, अब हम जान लेते हैं कि हमें इसका इस्तेमाल कब और कैसे करना है। दोस्तों, इस नुस्खे का इस्तेमाल आपको सुबह खाली पेट करना है और रात्रि में भोजन करने के आधे घंटे बाद करना है। दोस्तों, आप सुबह में जब भी फ्रेश हो जाए तो फ्रेश होने के आधे घंटे बाद एक गिलास की मात्रा में तैयार करें और उसे पी जाएं। दोस्तों, रात्रि में आप क्या करें कि जब भी भोजन करें उसके आधे घंटे बाद आपको जब हल्का सा महसूस होने लग जाए उसके बाद आप फिर से एक गिलास की मात्रा में तैयार करें और उसे पी जाए। दोस्तों आप जब सुबह उठेंगे तो आपकी पेट बिल्कुल साफ हो जाएगा, बिल्कुल अच्छी तरह से साफ होगा। साथ ही साथ आपको किसी प्रकार का कोई कब्ज और गैस जैसी शिकायत नहीं रहेगी। तो दोस्तों हमारी जानकारी यहीं तक। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइए। तो दोस्तों हम आपसे मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।